Dear students, welcome to my YouTube channel. Dear students, MDCAT series fundamental concepts में से आज हमने देखना है कि हम मोल रेशियो से अमाउंट गिवन है हमारे पास, हम कैसे फार्मूला कैसे बता सकते हैं कि ये कौन सा मॉलिक्यूल है। तो इससे हम एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए। क्वेश्चन है हमारे पास, what is the formula of sodium oxide? A 0.69 gram of sodium reacts with 0.24 gram of oxygen. तो आप इसको 0.69 को मैंने पहले भी बताया था, पहले पॉइंट खत्म कर दें। पॉइंट खत्म करेंगे तो ये बन जाएगा 69 और इसको मोलर मैस से इसके डिवाइड कर दें तो ये आ जाएगा 23। तो इस तरह हमारे पास ये बन जाएंगे 3 मोल्स। अब इसके बाद हमारे पास ये है ऑक्सीजन का, इसका भी पॉइंट खत्म कर दें, 0.24 की बजाय आप इसको 24 लिखें और ऑक्सीजन का मोलर मैस होता है 16, तो ये हमारे पास आ जाएगा 1.5। सिंपली आप इसको 8 से डिवाइड करें, ये आ जाएगा 8 इंटू थ्री और ये 8 इंटू टू, थ्री बाई टू, 1.5। और फिर इनकी मोल रेशियो सेट कर लें। देखें जो आपके पास सोडियम है और ऑक्सीजन है, ये 3 है और ये 1.5 है। तो अगर आप सिंपलेस्ट रेशियो निकालना चाहते हैं, सिंपल इसको करना चाहते हैं, तो 1.5 बाय 1.5 और ये 3 बाय 1.5, मतलब ये हमारे पास 2 आ जाएगा, ये हमारे पास 1 आ जाएगा। अगर ये 2 1 आ जाएगा तो हमारे पास आंसर बन जाएगा Na2O। तो इस तरह से हम इस MCQ को सॉल्व कर सकते हैं। तो ऑप्शन थे हमारे पास NaO, NaO2 और ये Na2O और फिर हमारे पास आ गया Na2O2, तो आंसर बन गया Na2O। अब यहाँ पर आपने नोट किया मैंने पॉइंट्स को दोबारा कैलकुलेशन ही नहीं की पॉइंट की वजह, क्योंकि दोनों में पॉइंट सेम डिस्टेंस पे था, यानी दो डिजिट छोड़ के था, तो मुझे जरूरत ही नहीं पड़ी है कि मैं दोनों में पॉइंट वाली कैलकुलेशन करूं। मैंने अगर दोनों के पॉइंट खत्म किए हैं तो इसका मतलब है मैंने दोनों को 100 से मल्टीप्लाई कर दिया है। तो दोनों को जब सेम डिजिट से मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो इसका मतलब है अब आपको मजीद पॉइंट वाली कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है। अगर आप पॉइंट वाली कैलकुलेशन करते तो 69 के कितने मोल बन रहे थे, 3, तो 6.9 के कितने बनते, ये बन जाते 0.3, और फिर 0.69 के कितने बनते, वो बन जाते 0.03, तो वो 3 की बजाय 0.03 बनते। इसी तरह ये जो 1.5 आ रहा है, 1.5 24 से आ रहा है, अगर पॉइंट टू पॉइंट फोर होता तो ये बन जाता 0.15, इस तरह से। और अगर पॉइंट टू फोर होता तो ये बन जाता पॉइंट जीरो वन फाइव। अब आप पॉइंट जीरो वन फाइव और पॉइंट जीरो थ्री की रेशियो निकालेंगे तो वो भी सेम आएगी जो पहले आई थी। तो मैंने यहाँ पर चूंकि सेम डिस्टेंस पे पॉइंट था दोनों में, तो मैंने दोनों का ख़त्म कर दिया और फिर बॉदर ही नहीं किया मैंने दोबारा कि यहाँ पॉइंट भी था, क्योंकि उसके बगैर ही हमारा मसला हल हो गया था। ये था डियर स्टूडेंट्स हमारा छोटा सा एक lecture. Thank you very much.